पढ़ेगा इंडिया तो ही तो बढ़ेगा इंडिया। क्या खूब कहा है किसी ने, पढ़ेगा इंडिया तो ही तो बढ़ेगा इंडिया। तो इस तरह आप लोग भी सही से पढ़िए, अपने जिम्मेवारी को समझिए, खूब मेहनत कर, करिए, एकदम नहा धोवा कर पढ़ाई के पीछे पड़ जाइए और खूब मन लगा कर पढ़िए। आप अपने मैट्रिक के बोर्ड परीक्षा में काफ़ी सुंदर अच्छा मार्क्स स्कोर कीजिए, ठीक है। मैं कुंदन सिंह TVL Coaching में आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। इस वीडियो में हम इतिहास के कुछ मोस्ट इम्पोर्टेंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का अध्ययन करेंगे। कक्षा दसवीं Bihar Board के अनुसार इतिहास है, हिस्ट्री है। पहला सवाल आप देख सकते हैं, लोहा गलाने की जो प्रक्रिया होती है, इस प्रक्रिया की खोज सबसे पहले किसने की? तो अब्राहम डबरी नामक वैज्ञानिक ने की थी। याद रखिएगा इस बात को कि लोहा गलाने की प्रक्रिया की खोज अब्राहम डबरी नामक वैज्ञानिक ने की थी। मतलब इन्होंने काफ़ी सुंदर खोज किया था, तभी तो हम लोहा का रिसाइकल कर पाते हैं। बताइए, यदि लोहा को हम गला करके एक वस्तु से दूसरे वस्तु में हम कन्वर्ट नहीं कर पाते तो क्या लोहा से हम दूसरा वस्तु बना पाते हैं? क्या हम लोहा का रिसाइकल कर पाते हैं? ये बहुत ही बढ़िया खोज है जिसको अब्राहम डबरी जी ने किया है, लोहा गलाने का खोज, ठीक है। वाष्प मतलब भाप से चलने वाले पावर लूम का निर्माण किसने किया था? तो एडमंड कार्टराइट नामक वैज्ञानिक ने वाष्प इंजन मतलब भाप से चलने वाले इंजन का प्रयोग किया था, खोज किया था, ठीक है। अगला सवाल है फ्लाइंग शटल। फ्लाइंग शटल का जो आविष्कार है, इस आविष्कार को किसने किया था? तो फ्लाइंग शटल नामक एक बेहतरीन आविष्कार को जॉन के ने किया था, जॉन के ने नामक वैज्ञानिक ने किया था, ठीक है। अगला सवाल है कपास ओटन। कपास ओटन की मशीन किसने बनवाई थी? मतलब पहले किसानों को काफ़ी मेहनत करना पड़ता था, तब जा करके पूरा खेत से कपास को वे निकाल पाते थे। लेकिन कपास ओटन नामक मशीन के आ जाने के कारण घंटों का काम मिनटों में होने लगा। और इस कपास ओटन नामक मशीन की खोज इली हिटनी नामक वैज्ञानिक ने की थी। इली हिटनी नामक वैज्ञानिक ने की थी, इस बात को आप याद रखिएगा, ठीक है। अगला सवाल है स्पिनिंग जेनी। ये सवाल कई बार पूछता है और पूछेगा भी कि स्पिनिंग, स्पिनिंग जेनी का आविष्कार किस वर्ष हुआ? तो सत्रह सौ चौंसठ में, याद रखिएगा सन सत्रह सौ चौंसठ में, सन सत्रह सौ चौंसठ में स्पिनिंग जेनी का आविष्कार हुआ था, ठीक है। अगला सवाल है स्पिनिंग जेनी का जो आविष्कार हुआ था सत्रह सौ चौंसठ में हुआ था, लेकिन किसने किया था? तो जेम्स हारग्रीव्स ने, जेम्स हारग्रीव्स नामक वैज्ञानिक ने स्पिनिंग जेनी का आविष्कार किया था, ठीक है।
अगला सवाल है, औपनिवेशिक सरकार की नीतियों, औपनिवेशिक सरकार की नीतियों का भारतीय वस्त्र उद्योग पर क्या प्रभाव पड़ा? तो इसका ना प्रभाव बहुत ही बुरा पड़ा, भारतीय वस्त्रों का मांग घट गया। जब भारतीय वस्त्रों का मांग घटेगा तो क्या होगा, भारतीय वस्त्रों का जो निर्यात होता है एक देश से दूसरे देश में, यह नहीं हो पाएगा, जिसके कारण बहुत ही नुकसान हुआ भारत के वस्त्र उद्योग धंधों को, ठीक है। अगला सवाल है, कलकत्ता में पहली देसी जूट मिल किस वर्ष स्थापित हुई? तो याद रखिएगा सन 1917 में, सन 1917 में कोलकाता में पहली देसी जूट मिल स्थापित हुई। और जूट को हम पटुआ या सुनहरा रेशा भी कहते हैं, आपको पता होगा, ठीक है। अगला सवाल है, भारत में लोहा इस्पात बनाने का पहला कारखाना कब और कहाँ खुला था? तो भारत में लोहा और स्टील मतलब इस्पात, इस्पात बनाने का जो कारखाना खुला था वो सबसे पहले 1830 ईस्वी में खुला था। और कहाँ खुला था? तो पोर्टो नोवो नामक शहर में खुला था, ठीक है। अगला सवाल है, बिरला जूट कंपनी की स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो याद रखिएगा जो बिरला जूट कंपनी थी, इस कंपनी की स्थापना ना 1919 में हुई थी। और पहले तो हमारे देश में, यहाँ तक कि हमारे बिहार राज्य में भी बहुत सारे जूट के कारखाने थे, लेकिन अब धीरे धीरे जूट के कारखाने खत्म हो रहे हैं, कम हो रहे हैं, ठीक है। अगला सवाल है, Tata hydro electric, Tata hydro electric power station की स्थापना किस वर्ष की गई थी? तो सन 1910 जो होगा इसका सही उत्तर होगा। आप याद रखिएगा Tata hydro electric power station जो है इसकी स्थापना सन 1910 में की थी। और किसने की थी? तो टाटा ग्रुप के लोगों ने की थी, ठीक है। अगला सवाल है, भारत में प्रथम फैक्ट्री एक्ट किस वर्ष बना? तो याद रखिएगा सन अठारह सौ इक्यासी में। कब जी? सन अठारह सौ इक्यासी में भारत में प्रथम फैक्ट्री एक्ट बना था। यह उद्योग धंधों का एक नियम है, कानून है, इसी कानून के अंतर्गत फैक्ट्री जो होती है चलती है, ठीक है। अगला सवाल है, इंग्लैंड में सभी स्त्रियों एवं पुरुषों को वयस्क मताधिकार कब मिला? तो सन 1928 में। सन 1928 में इंग्लैंड में स्त्रियों और पुरुषों को ना वयस्क मताधिकार मिला, ठीक है। अगला प्रश्न है, पंजाब नेशनल बैंक की स्थापना किस वर्ष हुई? याद रखना है अठारह सौ पंचानवे में। सन अठारह सौ पंचानवे में पंजाब नेशनल बैंक मतलब पीएनबी जो बैंक है इसकी स्थापना हुई थी सन अठारह सौ पंचानवे में, ठीक है। अगला सवाल है, चार्टिस्ट आंदोलन कब आरंभ हुआ था? तो सन 1838 में। याद रखिएगा सन 1838 में भारत में चार्टिस्ट आंदोलन शुरू हुआ था, ठीक है।
अगला सवाल है, आप देख सकते हैं स्क्रीन पर कि चार्टिस्ट आंदोलन कहाँ हुआ था। तो चार्टिस्ट आंदोलन भारत में भी हुआ था और इसके पहले चार्टिस्ट आंदोलन आंदोलन ब्रिटेन में हुआ था। कहाँ हुआ था जी? ब्रिटेन में हुआ था। अगला सवाल है ऑल इंडिया, जिसको हम अखिल भारतीय ट्रेड यूनियन कांग्रेस की स्थापना कब हुई थी? तो सन 1920 इसका सही उत्तर होगा, याद रखिएगा। ऑल इंडिया अखिल भारतीय ट्रेड यूनियन कांग्रेस की स्थापना जो हुई थी सन 1920 में हुई थी और सन 1920 में खिलाफत आंदोलन भी हुआ था और सन 1920 में असहयोग आंदोलन भी हुआ था, ठीक है। अगला सवाल है, भारत में राष्ट्रीय श्रम आयोग की स्थापना किस वर्ष की गई थी? तो सन उन्नीस सौ बासठ में ना भारत में राष्ट्रीय श्रम आयोग की स्थापना की गई थी, आप इस बात को याद रखिएगा, ठीक है। और इस चैप्टर का लास्ट सेकेंड लास्ट क्वेश्चन है, भारत में मजदूरी बोर्ड की स्थापना किस पंचवर्षीय योजना में की गई? तो इसका सही उत्तर हो जाएगा तृतीय। तृतीय पंचवर्षीय योजना में भारत में मजदूरी बोर्ड की स्थापना की गई कि किस प्रकार के मजदूर होंगे तो आपको उसको कितना कितना वेतन देना है, उसका पूरा सूची मतलब लिस्ट बना था, ठीक है। और लास्ट क्वेश्चन आप देख सकते हैं, भारत सरकार की किस औद्योगिक नीति के द्वारा लघु एवं कुटीर उद्योग का प्रोत्साहन दिया गया? तो कृषि आधारित उद्योगों को प्रोत्साहन दिया गया, ठीक है, मतलब किसानों को प्रोत्साहन दिया गया। इस तरह आपने देखा कि इस वीडियो को भी हमने ख़त्म कर दिया। यदि आप चाहते हैं कि इसी तरह हम आपके लिए वीडियो बनाएं तो आप हमारी सहायता करें, हम आपकी सहायता करेंगे। यदि आपको थोड़ा सा भी लगता है कि हम आपके लिए कुछ कर रहे हैं, कुछ कर रहे हैं, बहुत मेहनत करना पड़ता है, इसको लिखना पड़ता है, वीडियो बनाना पड़ता पड़ता है, एडिटिंग करना पड़ता है, इसको डालना पड़ता है, एम भी खर्च होता है, बहुत मेहनत करना पड़ता है। आप लोग यदि थोड़ा सा भी समझते हैं कि हम लोग आपके लिए कुछ कर रहे हैं, हम आपके लिए कुछ कर रहे हैं, तो आप हमारे से वीडियो को शेयर कर दीजिए। हमको अधिक नहीं चाहिए, कुछ अधिक नहीं चाहिए, आप हमारे से वीडियो को शेयर कीजिए, यही बहुत है। बस आज के लिए इतना ही, मिलेंगे कल नए वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।